अब चुनाव खत्म हो गया, रिजल्ट आ गया, कांग्रेस हार गई, BJP जीत गई। क्या गौरव भाटिया जी वो जो आपने आरोप लगाया और जो धन मिला उसकी कार्रवाई या उसकी जांच कहीं आगे तक बढ़ाएंगे या सिर्फ हमारे नेताओं को बदनाम करने के लिए ये हथकंडे आप अपनाते हैं? ये मेरा सवाल है।
ओके, गौरव भाटिया ये
धन्यवाद। हाँ,
गंभीरता से।
जी, ये सारे भ्रष्टाचारी विपक्ष में ही है।
मैं पहले तो बधाई दूंगा कि इन्होंने अपने पिछले जन्म में जो पुण्य किए हैं उसका प्रारब्ध है, लेकिन किसी ने पाप भी किया है और वो प्रायश्चित कर रहा है। जिसने कहा भगवान राम काल्पनिक हैं, वो कौन है? बावन साल के अपरिपक्व नेता राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी। और मैं आपको बता दूं, अगर भारत में रहना है तो ईश्वर और भगवान राम कहना है, यही हमारे डीएनए में है, यही हमारी सोच है, यही हमारी संस्कृति है। दूसरी बात, भाई साहब ने कहा कि आपने महादेव ऐप पे आरोप लगाए। आचार्य जी, बड़ी विनम्रता से मैं आपको बताता हूं, महादेव ऐप का जो आपने घोटाला किया, और घोटालेबाज तो कांग्रेस पार्टी है, उनके डीएनए में घोटाला है, कोई बड़ी बात नहीं है। सोनिया गांधी और राहुल गांधी में बात हो, मां और बेटा एक दूसरे के साथ घोटाला कर दे। राहुल गांधी कहे कि 100 करोड़ रुपए आने हैं, आए हो 200 करोड़, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन मैं बता दूं, एजेंसियां अपना काम कर रही हैं। वो अब सीबीआई पिंजरे का तोता नहीं रही जो आपके समय में थी, और ऐसी कार्रवाई होगी जैसा हम लोग कहते आए हैं। जनता ने चोट मारी वोट की, सीट से हट गए, कोई बड़ी बात नहीं है।
जी।
जांच एजेंसियों के पास सारे प्रमाण होंगे, जेल की सलाखों के पीछे चक्की पीसिंग ऑल्सो। और दूसरी बात, कर्नाटका में आप भी तो कहते थे चालीस प्रतिशत सरकारा, क्या कार्रवाई करी आपने? कोई कार्रवाई नहीं करी, क्योंकि ये भ्रष्टाचारी जहां जाते हैं वहां पे भ्रष्टाचार करते हैं। आप सोचिए, नौ अलमारियां और दो सौ करोड़ रुपया, दो सौ करोड़ रुपया काला धन जो आज मिला है IT department को, ये जनता का है, ये युवाओं का है, ये हमारी बहनों का है, हमारे भाइयों का है, और उन्हीं को जाना चाहिए।
जी। एक जी जी जी।
और मोदी जी ने कहा है, एक गारंटी है कि एक भ्रष्टाचारी छूटेगा नहीं, गर्दन से टांग देंगे और एक एक रुपया वसूलेंगे। ये है मोदी जी की गारंटी।
मैं मैं पीएम के मैं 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 पीएम के ट्वीट पर आता हूं। आचार्य जी, पीएम ने ट्वीट करा कि देशवासी नोटों के ढेर को देखें और इनके नेताओं के ईमानदारी के भाषणों को सुने, जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी पड़ेगी, ये मोदी की गारंटी है। शुक्रवार को हमने सदन के अंदर देखा, सदन के जब बाहर आई महुआ मोइत्रा तो सोनिया जी पीछे खड़ी थी और महुआ मोइत्रा अपने आप को जस्टिफाई कर रही थी कैश फॉर क्वेरी के मामले में। क्या कहना चाहते हैं आचार्य जी आप?
देखिए, इसके दो पहलू हैं, एक है नैतिकता, शुचिता, दूसरा है राजनीति का पहलू। तो नैतिकता के आधार पर तो मैं समझता हूं कि ये सब चीज़ें ठीक हो सकती हैं, लेकिन राजनीतिक दृष्टिकोण से तो महुआ महुआ मोइत्रा को मोइत्रा को इसका लाभ मिलेगा। उन्हें आपने लोकसभा की सदस्यता उनकी खारिज कर दी, वो फिर चुनाव जीत के आ जाएँगी, फिर क्या करोगे?
पर नैतिकता सही है ये?
नहीं, मैं तो नैतिकता के दृष्टिकोण से ठीक नहीं मानता। अगर कोई सांसद इस तरह की हरकत करता है तो मैं उसके पक्ष में नहीं खड़ा हूँ, क्योंकि संसद में जो पहुँचता है उस पर हमारा फेथ होता है, हमारे भारत की जनता उस पर फेथ करती है। और भारत की संसद इसलिए है कि भारत के जनमानस की समस्याओं को, भारत की जनता के दर्द को वहाँ उठाया जाए। भारत की संसद इसलिए किसी भी संसद के सदस्य को अनुमति नहीं देते कि किसी से कॉन्स्पिरेसी करो, किसी से डील करो। लेकिन आ, मुझे नहीं लगता कि महुआ मोइत्रा जैसी सीनियर लीडर ने ऐसा कुछ किया होगा, मगर अगर संसद की समिति ने इस तरह की कोई बात की है तो मैं संसद के फैसले पे, लोकसभा के स्पीकर के फैसले पे उंगली उठाने वाला मैं कौन होता हूँ?
जी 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 रा, जी राजेश रा, राजेश गुप्ता और अनुराग भदौरिया, मैं आप दोनों के पास आता हूं। राजेश गुप्ता, आपसे मैं जाना चाहता हूं।
आपने महुआ मोइत्रा जी की बात करी, मैं तो सोच रहा था कैश फॉर क्वेरी मैंने सुना सबसे पहले कब था। बहुत धन्यवाद था BJP के उन छह सांसदों का, क्योंकि ग्यारह सांसद थे उसमें, दस लोकसभा में थे, एक राज्यसभा में थे जो उसमें पकड़े गए थे, छह उसमें भाजपा के थे। और उस वक्त आडवाणी जी ने कहा था कि ठीक है इन्होंने करप्शन तो करा, लेकिन उससे बड़ी बात यह कि स्टूपिडिटी है और इनकी सदस्यता रद्द करना बहुत बड़ी सजा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो क्या आज गौरव भाटिया जी ये कहेंगे कि आडवाणी जी गलत थे?
ठीक ठीक है जी, ये अच्छा पॉइंट है, ये अच्छा पॉइंट है। आडवाणी जी गलत थे, Gaurav Bhatia, then Anurag I come to you. Gaurav Bhatia,
देखिए, सबसे पहले तो मेरे देश के चुने हुए प्रधानमंत्री को हिटलर बुलाते हैं ना, तो मैं ये कहूंगा ओसामा बिन लादेन की पार्टी के और ईदी अमीन से बड़ा कोई डिक्टेटर नहीं था।
इंदिरा गांधी पर आप पे आऊंगा आचार्य जी। जी
जनता को मारता था, ठगता था, वो ईदी अमीन की पार्टी के ये प्रवक्ता हैं और जनता ने इनको सबक सिखाया। ये मुझे कहने की आवश्यकता नहीं, मैं रिपोर्ट कार्ड लाया हूं। पापी आप कट्टर बेईमान का हाल क्या हुआ है जनता सुन ले। ये तीन प्रदेशों में, मध्य प्रदेश में इनकी सीटें आई अंडा, इनकी सीटें आई छत्तीसगढ़ में अंडा, और उसके साथ राजस्थान में आई अंडा। तीन अंडे ऑमलेट बना रहे हैं आजकल अरविंद केजरीवाल, कह रहे हैं आओ मेरे कभी दुकान पे खिलाऊंगा। और दुख की बात क्या है, देखिए राजनीतिक हैसियत होती है, बड़ी इज्जत से बोल रहा हूं। नरेंद्र मोदी जी हिमालय की चोटी और अरविंद केजरीवाल की नीयत है खोटी, और नोटा से कम वोट आए हैं इनके, zero percent, zero point five percent, zero point four percent.
ji
अरे ये लोग नरेंद्र मोदी जी से क्या लड़ेंगे? अब बताओ, जहां अरविंद केजरीवाल चले जाते हैं वहां घोटाला पहले हो जाता है। मैं बच्चों की कसम खाता हूं, मैं कभी राजनीति में नहीं आऊंगा। अरे बच्चे गए भाड़ में, राजनीति में आ गए अरविंद केजरीवाल। मैं अपनी बीवी की कसम खाता हूं, मैं कांग्रेस का सपोर्ट नहीं लूंगा। अरे बीवी से क्या लेना देना, ले लिया कांग्रेस का सपोर्ट। मैं कसम खाता हूं अपने गुरु की। अरे गुरु को ही ठग दिया, ऐसा कोई सगा नहीं जिसे अरविंद केजरीवाल ने ठगा नहीं। और बच्चों को, हमारे प्यारे बच्चों को ये कहते हैं कि शिक्षा का मॉडल, मैं बात पूरी कर लूँ, इतना मत, ऐसा, अरे कोई आ जाएगा, दगे कारतूस है, साइडलाइन कर दिए गए, कहाँ पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में।
जी जब जवाब जी जी जी। नहीं नहीं, पर उनका भी अधिकार है। नहीं, पर दो जगह पे।
अरे मेरी बात पूरी हो जाए, आप जाइएगा।
जी जी जी, नहीं नहीं, हम हम किसी के चक्कर में नहीं पड़े, हम किसी के चक्कर में नहीं पड़े, लेकिन लेकिन नहीं नहीं, ये आपने बोला क्यों पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, सही कहा आपने, हमारे कार्यक्रम के टक्कर में कोई नहीं है, लेकिन
लास्ट बात, आखिरी बात, क्यों भारत के चक्कर में नहीं है, भारत के चक्कर में नहीं है। हाँ तो भारत का प्रधानमंत्री कौन है? भारत का प्रधान, ये लीजिए।
ये जो
लेकिन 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 लेकिन
अरे आप, आप,
अमीश भाई,
लेकिन लेकिन हमारे कार्यक्रम के टक्कर में कोई नहीं है, लेकिन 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 लोकतंत्र का तकाजा है कि अगर 200-300 सीटों वालों का अधिकार है बोलने का, तो दो सीटों वालों को भी अधिकार है बोलने का।
आप सुनिए, मैं अपनी बात पूरी कर लूं दस सेकेंड। अरे तो बात पूरे करने का अधिकार तो हमारा भी है।
यह लोकतंत्र का तकाजा कहता है।
अरे ये भ्रष्टाचार, हाँ,
और और मैं मैं इसमें माननीय अटल जी को कोट करता हूं, उन्होंने बोला था हमारे दो सांसद हैं लेकिन बोलने का अधिकार तो है, इसलिए चाहे दो रहे चाहे
इन्होंने
चोरी, चोरी करने का, चोरी करने का अधिकार तो नहीं है, चोरी का अधिकार तो नहीं
200 रहे चाहे 400 रहे, अधिकार अधिकार होता है। गौरव भाई,
अमीश भाई,
है। मैं अंत कर रहा हूं, मैं अंत कर रहा हूं, दस सेकंड और मेरे साथी देंगे मुझे।
चोरी का अधिकार किसी का नहीं है। हाँ, 10 सेकेंड आप, आप मर्यादित डिबेट कर रहे हैं, ये अच्छी बात है।
मैं, मैं इनका रिपोर्ट कार्ड एक बात और कह के रख देता हूं।
जी जी जी
एक तरफ हैट्रिक लगी, तीनों प्रदेश नरेंद्र मोदी जी ने जितवा दी, गारंटी थी। इनका रिपोर्ट कार्ड क्या है? हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट क्या?
जी,
205 सीटों में लड़े, 205 में जमानत जब्त हो गई। Hundred percent report card Arvind Kejriwal का है। ये है पापी आप।
ठीक ठीक है, जवाब जवाब।
आप बोल ले।
अमीश भाई जो हमें जीरो पे बता रहे हैं, वो दिल्ली में 2015 में ऑटो पे घूम रहे थे, तीन सीटें थी इनके पास, और अब की बार छोटे हाथी पे आ गए, आठ है छोटे। ये देखिए दिल्ली में, दिल्ली की तरह सुनिए, दिल्ली, हाँ दिल्ली में इनका हाल देखिए।
और इनके पास तो तब भी जीरो थे, अब भी जीरो है।
मैं कह रहा हूं 93 में एक बार जीत गए गलती से, तीन मुख्यमंत्री बदले इन्होंने पांच साल के अंदर। अब पंद्रह साल शीला जी को हरा नहीं पाए, हम नहीं होते तो इस बार भी आप नहीं हरा पाते, आपके बस का नहीं है। आप एमसीडी भी हार गए दिल्ली में, वहां पे गए, आप पंजाब में इनकी हालत देख लीजिए, ढूंढने को आदमी नहीं मिलते। पंजाब के कांग्रेसी पुराने जो बिल्कुल खत्म होने को आगे बेचारे पचहत्तर अस्सी साल के, जिनको ये कहते रिटायर कर देना चाहिए, मार्गदर्शन मंडल में भेज देते हैं अपनी पार्टी में मोदी जी आगे से हटाने के लिए, दूसरी पार्टी से उनको ले लेते हैं, उनको इंपोर्ट करके वहां पे अपने आप पंजाब में बिठाए, इनके पास आदमी नहीं है देखने को। ये मुझे रिपोर्ट कार्ड बता रहे हैं, अगर मैं इनका केरला का रिपोर्ट कार्ड निकाल लूं, जो इतनी बड़ी दुनिया की पार्टी है, अगर तमिलनाडु का रिपोर्ट कार्ड निकाल लूं तो उनको पता लग जाएगा आज का, और दस साल पहले का अगर निकाल के आंध्रा का दिखाऊंगा तो पता नहीं क्या होगा। तो ये इतनी एक,
अच्छा, एक आप, आपका कहने का मतलब है कि BJP का रिपोर्ट कार्ड बड़ा खराब है तीन राज्यों में जीत के बाद भी।
हाँ हाँ नहीं नहीं देखिए, हाँ बिल्कुल, सिर्फ हिंदी बेल्ट के अलावा कौन पूछ रहा है इनको, कोई कुछ नहीं पूछता।
कोई भटक गए।
और उसके अलावा एक मिनट, कोई नहीं पूछा।
हिंदी बेल्ट के अलावा आप कह रहे कोई नहीं पूछा। असम, गोवा,
कर्नाटका में हार क्या है, क्या सर
इनको
असम, गोवा
गोवा, गोवा के
याद ही नहीं नॉर्थ
हिंदी बेल्ट है क्या?
अंदर सुनिए सुनिए मैं बता रहा हूं सर, मैं बता रहा हूं, मैं
ईस्ट के सात सेटों में।
गुजरात हिंदी बेल्ट है क्या?
बता रहा हूं गोवा, सुनिए सर मैं बता देता हूं, गोवा में, गोवा में पिछली बार भी कांग्रेस के इन्होंने सारे के सारे एमएलए में से तोड़े, दो को छोड़ के सारे इनकी पार्टी में आ गए, ये नहीं जीतते वहां पर। ये साउथ गोवा में चुनाव में नहीं लड़ते, जिनको गोवा का नहीं पता मैं बता देता हूं, गोवा दो हिस्सों में, नॉर्थ और साउथ में। साउथ गोवा में चुनाव ही नहीं लड़ते,
चलिए
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
ये हमेशा कांग्रेस के लेके और अपनी
मैं उत्तर दे दूं अगर आप कहें।
ठीक है, मैं अनुराग अनुराग को चर्चा में लेके आता हूँ, मैं अनुराग को चर्चा में
सरकार बनाते हैं। पिछली बार एमपी में कैसे बनाई इन्होंने?
सुनिए, एक बात और कह दूँ, फिर हाँ बस हमारी रिपोर्ट कार्ड दे रहे हैं।
लेके आता हूँ। हाँ ठीक है ठीक है, ठीक
दिल्ली में लोकसभा 2014 2019 2014 में सात सीटें हैं, आया अंडा, और 2019 में आया अंडा। तो तीन अंडे पहले, दो अब पाँच अंडों का ऑमलेट अरविंद केजरीवाल ने वहाँ बनाया। अरे दो बार नरेंद्र मोदी जी जीते, लोकसभा में इनकी है एक सीट। और मैं एक बात बहुत गंभीरता से कहता हूँ, राजेंद्र गौतम, यहाँ सब मेरे भाई बहन बैठे हैं, उनकी इतनी हैसियत है, कहते हैं कि मंदिर में दलित महिलाओं का बलात्कार होता है और पीटे जाते हैं। अरे हिम्मत है तो अरविंद केजरीवाल से कहना किसी और धर्म के बारे में एक शब्द बोले तो ये कांग्रेसी बोलेंगे सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा।
ठीक है, जवाब जवाब ले लेते हैं।
ये हम लोग की सहिष्णुता है, ये हमारी सहिष्णुता है।
जी जी जी, अनुराग भदौरिया अनुराग भदौरिया, देना आचार्य जी अनुराग भदौरिया।